दोस्तों, इस वीडियो में टोटल पांच शेयर्स को हम कवर करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले आईआरएफसी 29 सितंबर इसके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। आईआरएफसी के शेयर होल्डर्स को फाइनली यहां पर प्राइस अनलॉकिंग देखने को मिल सकती है। बात करें IRCTC की, IRCTC के अंदर तीन बड़ी शानदार खबर यहां पर निकल कर आई है, जिसके कारण IRCTC के अंदर भी आपको नेक्स्ट वीक जो कल से स्टार्ट हो रहा है उसमें वापस ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकते हैं। इसी इन्हीं सबके साथ में विप्रो लिमिटेड ने भी यहाँ पर दो बड़ी अपडेट्स डिक्लेयर कर दी है। और बात करें HFCL लिमिटेड की, तो HFCL लिमिटेड के अंदर भी सितंबर का मंथ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और साथ ही साथ यहां पर एक और कंपनी की बात करने वाले हैं, जहां पर आपको कंपनी ने वन इस टू फोर के रेशो का, यानी कि हर 100 शेयर के बदले 400 शेयर, 1000 शेयर के बदले 4000 शेयर्स कंपनी देने जा रही है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो की स्टार्टिंग आईआरएफसी से मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। आईआरएफसी यानी कि Indian railway finance corporation limited, यहाँ पर इन्वेस्टर इस शेयर से थोड़ा सा खफा खफा रहते हैं। मेरा कहने का मतलब है कि जब से ये शेयर्स एनएसई और बीएसई पर लिस्टेड हुआ है तब से लेकर इसने कोई शानदार रिटर्न्स यहाँ पर नहीं बनाए हैं, बल्कि यूं कहूं कि छब्बीस रुपए के लेवल से अबव तो इसने यहाँ पर टारगेट भी नहीं दिखाए हैं। लेकिन अब आईआरएफसी के अंदर कुछ बड़े इंपॉर्टेंट टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ वो भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले अगर आप आईआरएफसी के फंडामेंटल्स नंबर्स की तरफ नज़र मारेंगे तो कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर्स बिल्कुल भी बुरे नहीं हैं। जी हाँ दोस्तों, आईआरएफसी जैसा कि आपको पता है कि इंडियन रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड करने का कंपनी काम करती है और इनका मोनोपोली का बिजनेस हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ आईआरएफसी का शेयर एक स्लो मूविंग शेयर है, यानी कि वही रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके रखें जो लॉन्ग टर्म के लिए इस शेयर्स के अंदर बने रह सकते हैं। अब बात करें कि 29 सितंबर 2021 तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। तो 29 सितंबर को कंपनी की thirty fourth annual general meeting यहाँ पर हेल्ड होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट यहाँ पर आईआरएफसी की तरफ से निकल कर आई है वही मैंने आपके सामने ओपन कर रखी है, जिसमें आप देख सकते हैं कंपनी की जो thirty fourth annual general meeting है यानी कि Indian railway finance corporation limited की, वो 29 सितंबर को 3 पीएम को आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, जिसमें कंपनी कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस यहाँ पर ले सकती है, क्योंकि आपको पता है कि कोविड पेंडेमिक पूरी तरीके से अब रिड्यूस हो गया है, उसका अल्टीमेटली बेनिफिट आईआरएफसी के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ 10 सितंबर 2021 के दिन भी आईआरएफसी की तरफ से एक बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आ चुकी है, जिसमें आईआरएफसी अपने जो चीफ रिस्क ऑफिसर हैं यानी कि सीआरओ, उसे चेंज करने की यहाँ पर बात कर रहे हैं। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं अनदर शेयर्स के बारे में जो कि आईटी सेक्टर से बिलोंग करता है, विप्रो लिमिटेड। विप्रो लिमिटेड की तरफ से दो नहीं बल्कि तीन बड़ी अपडेट्स यहां पर निकल कर आ रही है, जिसे यहां पर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले अगर बात करें विप्रो लिमिटेड के पिछले एक महीने के परफॉर्मेंस के बारे में, तो पिछले एक महीने के अंदर विप्रो ने काफ़ी शानदार रिटर्न्स यहां पर बनाकर दिए हैं और अब यहां पर आपको सात सौ रुपये तक के टारगेट आप यहाँ पर लेकर चल सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी अपडेट्स जो यहाँ पर विप्रो की तरफ से निकल कर आई है, ये आप देख सकते हैं, Wipro leaders to start returning to office from tomorrow. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर विप्रो के हेड की तरफ से यह अपडेट आज ही के दिन यानी कि 12 सितंबर 2021 के दिन ही निकल कर आई है। रिशद प्रेम जी की तरफ से यह अपडेट्स निकल कर आई है कि विप्रो लिमिटेड के जितने भी एम्प्लॉयर्स हैं वो अब आपको बैक टू ऑफिस यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। जी हाँ, देखने को मिल ही नहीं सकते हैं, बल्कि कंफर्म न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आ चुकी है। विप्रो के चेयरमैन ने ही ये स्टेटमेंट डिक्लेयर किया है और आफ्टर 18 लॉन्ग मंथ्स यानी कि 18 महीनों के बाद में वापस यहाँ पर विप्रो के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो यहाँ पर आपको बैक टू ऑफिस देखने को मिल रहे हैं। तो अल्टीमेटली ये विप्रो के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही शानदार न्यूज़ है कि विप्रो के जो 2 लाख एम्प्लॉयज़ करंटली आपको यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के अंदर देखने को मिल रहे हैं, वो अगर पूरी तरीके से वर्क फ्रॉम होम से वर्क ऑन ऑफिस अगर यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ पर जो बिजनेस की ग्रोथ है उसके अंदर आपको और तेज़ी से यहाँ पर एक्सपांशन होते हुए देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ अगर विप्रो लिमिटेड के फाइनेंशियल नंबर्स की भी बात करी जाए तो विप्रो लिमिटेड के भी फाइनेंशियल नंबर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। विप्रो लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के लिए कल का दिन इसलिए ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि यहाँ पर आपको कल के दिन यानी कि 13 सितंबर 2021 के दिन ट्वेंटी एट्थ एनुअल क्लासा की यहाँ पर इन्वेस्टर कॉन्फ्रेंस देखने को मिलने वाली है, जिसमें विप्रो लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के मन में जितने भी डाउट है, जितने भी आपके क्वेश्चन है, कंपनी उन सारे क्वेश्चंस का आंसर्स इस इन्वेस्टर कॉन्फ्रेंस के थ्रू देने की कोशिश करने वाली है। तो इस इन्वेस्टर कॉन्फ्रेंस के जो भी आउटकम्स रहेंगे वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। तो यदि आपने विप्रो के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो कल आप विप्रो को बिल्कुल भी यहां पर मिस करके मत चलिएगा। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं IRCTC के बारे में। IRCTC की तरफ से जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स यहां पर निकल कर आई है उसके बारे में यहां पर बात कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहले अपडेट्स यहां पर जो निकल कर आई है आप देख सकते हैं, IRCTC latest news, railway plans to resume normal services of passenger trains in this month. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि IRCTC ने यहाँ पर प्लान किया है कि जो सितंबर मंथ आपको करंटली रनिंग होते हुए देखने को मिल रहा है, इसमें जितनी भी आपको कोविड के कारण रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी पैसेंजर व्हीकल्स ट्रेन के अंदर, वो पूरी तरीके से अब हटते हुए देखने को मिल सकती है और नॉर्मल सर्विसेज जो आपको पेंडेमिक के पहले देखने को मिलती थी वही सर्विसेज अब वापस यहाँ पर रन होते हुए देखने को मिल सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो अल्टीमेटली IRCTC को इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। साथ ही साथ IRCTC is all set to start twenty four into seven food court at New Delhi railway station. तो न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन के अंदर भी कंपनी अब पूरी तरीके से यहां पर अपने फूड कोर्ट को स्टार्ट करने का मन बना चुकी है और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपको ये सर्विसेज देखने को मिलने वाली है।
साथ ही साथ जैसा कि आपको पता है कि IRCTC के ऊपर F&O में बैन लगाया गया है, जिसको देखते हुए यहाँ पर जो अपडेट्स निकल कर आ रही है, यानी कि लास्ट वीक तीन शेयर्स के ऊपर बैन लगाया गया था, national aluminium, India bull fining houses और साथ ही साथ IRCTC. अब IRCTC की अगर बात करें तो अगर आप इसका करंट MWPL देखेंगे तो यहाँ पर 81.68% का आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि ओवरऑल IRCTC आपको नेक्स्ट यानी कि कल के ट्रेडिंग सेशन में या फिर नेक्स्ट टुमारो ट्रेडिंग सेशन में आपको ये शेयर्स F&O के बैन से बाहर आते हुए देखने को मिल सकता है। तो इन तीन ही बड़े रीजन के कारण आपको IRCTC के अंदर शानदार मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में। IRCTC शेयर्स भी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है और यहाँ पर अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो लॉन्ग टर्म का व्यू रखिए, ये शेयर्स आपको पाँच हज़ार रुपये के ऊपर ट्रेड होते हुए हंड्रेड परसेंट देखने को मिलने वाला है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर्स के बारे में। HFCL limited telecom service sector से बिलोंग करती हुई एक कंपनी जिसके अंदर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको कुछ था खास मूवमेंट देखने को नहीं मिले, लेकिन अगर ये पिछले एक महीने का अगर आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो साढ़े आठ परसेंट तक की शानदार तेजी यहाँ पर HFCL limited के अंदर आपको देखने को मिल चुकी है। साथ ही साथ HFCL limited के अंदर जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आई है, जिसके बाद ये शेयर्स आपको हंड्रेड रुपीस के अबव भी ट्रेड होते हुए देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, क्या है वो अपडेट चलिए जानते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं HFCL limited की thirty fourth annual general meeting, यानी कि कंपनी आज की नहीं है, कंपनी को लगभग थर्टी फोर इयर्स हो गए हैं स्टेब्लिश हुए। तो आप देख सकते हैं कंपनी की जो एनुअल जनरल मीटिंग है, thirty fourth annual general meeting, उसकी अपडेटेड यहाँ पर अनाउंसमेंट निकल कर आ चुकी है। HFCL limited की thirty fourth annual general meeting thirty September two thousand twenty one यानी कि 30 सितंबर 2021 को कंपनी हेल्ड करने जा रही है, जिसमें यहाँ पर आपको पता है कि HFCL limited भी यहाँ पर फंड रेजिंग का प्लान कर रही है, जिसमें शेयर होल्डर से अप्रूवल यहाँ पर कंपनी ले सकती है। और साथ ही साथ में जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर भारत नेट प्रोजेक्ट्स को भी फाइनल अप्रूवल अब मिलने वाला है, तो उसको लेकर भी कंपनी कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस यहाँ पर शेयर होल्डर्स के साथ डिस्कस कर सकती है। तो HFCL limited के भी जो भी आउटकम्स रहेंगे वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। चलिए दोस्तों अब फाइनली यहाँ पर उस शेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जहां पर कंपनी ने आपको BONUS शेयर्स डिक्लेयर किए हैं। जी हां दोस्तों, उसका नाम है Crown Lifters Limited. Crown Lifters Limited जिसके अंदर BONUS शेयर्स डिक्लेयर करने के बाद में आपको इस शेयर्स के अंदर पाँच परसेंट का अपर सर्किट भी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल चुका है। एक स्मॉल कैप कंपनी जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ही सिर्फ 18 करोड़ रुपीस का है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा स्मॉल कैप कंपनी है, जिसमें आप देख सकते हैं कंपनी की तरफ से जो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट यहाँ पर निकल कर आई है रिसेंटली 8 सितंबर 2021 के दिन ही अनाउंसमेंट निकल कर आई है, जिसमें कंपनी ने वन इस टू फोर के रेशियो का यहाँ पर BONUS शेयर्स डिक्लेयर किया है। यानी कि अगर आपके पास क्राउन लिमिटेड के 100 शेयर्स हैं तो कंपनी 100 शेयर्स के बदले 400 शेयर्स आपको बोनस के रूप में देने वाली है। और अगर आपके पास इस कंपनी के एक हज़ार शेयर्स हैं तो एक हज़ार शेयर्स के बदले कंपनी आपको चार हज़ार शेयर्स यहाँ पर बिल्कुल मुफ्त में देने वाली है। तो यदि आप इस बोनस का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो यहाँ पर कंपनी की तरफ से जो भी रिकॉर्ड डेट और एक्स डेट अनाउंस करी जाएगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से अपडेट कर दी जाएगी। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।